हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है V C run time one four zero dot D L L was not found. इस तरह का एरर आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैं सबसे पहले प्रॉब्लम दिखाता हूँ। प्रॉब्लम क्या आता है, जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके केस में भी इस तरह का एरर आएगा। चलिए मैं यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा M S V C P one four zero dot D L L was not found, यानी तो यहाँ पे ओके पे क्लिक कीजिएगा तो इसके बाद इस तरह से यहाँ पे एरर आ जाएगा V C run time one four zero dot D L L was not found. इस तरह का एरर आपके केस में भी आता है तो इसको कैसे फिक्स करना है वो मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब आपको क्या करना है, अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। इस तरह से टाइप करके आप गूगल ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइप कर देना है सी प्लस प्लस स्पेस दीजिएगा two zero one five dash two zero double two, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से आप कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद इस तरह से आपके केस में भी ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा 86 के लिए, यहाँ पे आपको 64 बिट के लिए। तो आपको क्या करना है, इन दोनों को आपको डाउनलोड करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक करना है। इसके बाद न्यू टैब पे क्लिक करके इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इस तरह से विंडो आएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करते हैं इस तरह से EXE download हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सेम तरीके से आपको 64 बिट का EXE download कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करके इस तरह से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड होने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से आपको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपके केस में भी ये वाला EXE दिख जाएगा। यानी तो आप वहाँ पे सर्च कर लीजिएगा जहाँ आप सेव किए होंगे तो वहाँ पे आपको इस तरह से ये दो EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा अनब्लॉक, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। सेम तरीके से यहाँ पे भी आपको कर लीजिएगा। आपको ये करना जरूरी है, आप जरूर आप कर लीजिएगा, इसको आपको कर लीजिएगा। यदि नहीं होगा तो नहीं कीजिएगा। करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसको यहाँ पे टिक मार्क कर दीजिएगा। इसके बाद आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे सेटअप सक्सेसफुल लिखा हुआ आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। सेम तरीके से आपको क्या करना है, इसको भी यहाँ पे आपको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पे राइट क्लिक करके रन एडमिनिस्ट्रेटर पे क्लिक कीजिएगा। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टिक मार्क कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉल हो जाएगा। सक्सेसफुल होने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है। अब यदि आप इस को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो आप यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो इसको आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, सिस्टम को जरूर आप रीस्टार्ट कर दीजिएगा। सिस्टम को रीस्टार्ट करना जरूरी है, तो आपको क्या करना है, सिस्टम को जरूर रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट होने के बाद अब आप इसको ओपन करके चेक कर सकते हैं। आपके केस में जो ये प्रॉब्लम था ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए अब आपको मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं होता है। इसके लिए आपको क्या करना है, एपिक गेम लॉन्चर आपको ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करके चेक कर लेना है। चलिए मैं यहाँ पे आपको क्लिक करके भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो आप देख रहे हैं यहाँ पे रनिंग आ गया है। अब हम देखते हैं यहाँ पे ये एरर आता है या नहीं आता, या गेम स्टार्ट होता है या नहीं होता है, यहाँ पे हम देख लेते हैं। आप देख रहे हैं अभी भी कोई एरर नहीं आ रहा है। पहले यहाँ पे एरर आ रहा था लेकिन अभी यहाँ पे कोई एरर नहीं आ रहा है। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। जो आपके केस में ये दोनों एरर आ रहा था ये एरर आना बंद हो जाएगा। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके इस गेम को स्टार्ट कर लेना। आप देख रहे हैं यहाँ पे लोडिंग आ जाएगा। इसके बाद ये गेम स्टार्ट हो जाएगा। यदि आप लोगों के केस में यहाँ पे एरर आता है तो इसके रिगार्डिंग मैं दूसरा वीडियो बना के रखा हूँ, वीडियो आप देख के इस प्रॉब्लम को आप फिक्स कर सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे एक गेम स्टार्ट हो चुका है। अब आप यहाँ पे क्लिक करके जो भी गेम खेलना चाहते हैं, कस्टमाइज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कस्टमाइज करके खेल सकते हैं, या नहीं तो आप लाइव शो करना चाहते हैं तो यहाँ से आप लाइव शो पे क्लिक करके इस गेम को खेल सकते हैं। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.